22 जुलाई से कावड यात्रा शुरू हो रही है लेकिन कावड रूट दुकान दारों की पहचान के आदेश को लेकर माखुल गर्माया हुआ है यूपी ही नहीं उत्राखन में भी कावड रूट पर दुकानों पर नाम लिखना अब अनिवारे कर दिया गया है पोलिस च्रेकिंग कर रही है और सरकार के मताबिक कावड यात्रा में शान्ती व्यवस्था को कायम रखने के लिए ये आदेश दिया गया है तो दूसरे राज्यों में भी ऐसी मांग उठने लगी है आलाकि इस आदेश पर सियासत भी जम कर हो रही है पही डिप्टे सीएम केशब प्रसाद मौरे ने सरकार के इस फैसले पर सवाल उठाने पर वपक्ष को आड़े हाथो लिया उन्होंने विरोध को मुस्लिम तुस्टिकरन बताया जो इत्र लिंग है वहाँ पर भोले बाबा के भक्त लोग जाते हैं और जो सवाल उठा रहे हैं कुझे लग रहा है कि उनको सवाल जो उठाने का काम है वो केवल सुद्ध रूप से मुश्लिम तुष्टिकरन की राजनिती कर रहे हैं इसके अलावा उनका कोई बिजन नहीं है कोई मिशन नहीं है ये कामर यात्रा की पवित्रता को प्रभावित करने के लिए इस प्रकार के बयान देरे हैं वाहीं बीज़पी के पूर्व साथ सुब्रत पाठक ने इस फैसले को लेकर बड़ा बयान दिया औरोंने इसे शिभख्तों को भोजन जिहाद से बचाने वाला फैसला बताया औरोंने मुस्लिम दुकानों पार हिंदू नाम लिखने को भोजन जिहाद की संग्या दी है यह किसी धर्म विसे इसके परती घरना से जुड़ा मुद्दा नहीं है यह मुद्दा कहिने के हमारी हिंदू आस्था से जुड़ा हुआ है इस परकार से गैर धर्मों के लोगों को अपने धर्म के परती आस्था है हम सभी को जानकारी है कि मुसलमानों के सबशे पवित्र, तीरसिस्तल, मक्का में किसी गैर मुस्लिम का प्रवेश फरजित है तो उसी परकार से हमारे कवरियों के मारे को खास कर पस्ची मुत्वर्परदेश जो कि मुस्लिम बहुले वहें केंद्री मंत्री गिरिडाज सिंग ने एक्स पर पोस्ट किया और कहा कि अगर हिंदू नाम इतना प्रिये है तो हिंदू क्यों नहीं बन जाते तो अब इस पर सियासत भी शुरू हो गई है अपने नाम का बोर्ट लगाने के आदेश टिये गए है ना सिर्फ यूपी बलकि उत्राखन में भी ये नर्देश चारी किये गए जुसके बात में आब आप शिपाटियों की तरफ से सवाल उठाये जा रहे हैं देखे राज सरकार का मामला है राज सरकार कोई भी निकालता है बिग्यप्ती या कानून बनाता है तातकालिक किसी चीज को तो सब को मानना चाहिए अगर समिक्षा होगा तो राज सरकार जैसा उचित समझेगा वो ऐसा करेगा कावड यात्रा मार्ग की दुकानों पर नेम प्लेट अनिवारे करने को लेकर बीते दिनों से यूपी की चर्चा पूरे देश में हो रही है अब सिये मिलगी ने पूरे प्रदेश के लिए ये फैसला लिया है और पूरे यूपी वे कावड मार्गों पर खाने पीने की दुकानों पर संचाल को मालिकों का नाम और साथी पहचान बतानी होगी इसे लेकर कई पुलेस प्रिशासन काम में जुटे हुए हैं जिसे लेकर खुलासे भी हो रहे हैं और हिंदू नाम वाले धाबी आफ़र दुकानों के मालिक मुस्लिम निकल रहे हैं उन्होंने हिंदू देवी देवताओं की अपनी दुकानों में तस्वीरे भी लगाई है यूपी में कावण मार्ग पर पढ़ने वाली हर दुकानों पर अब नेम प्लेट लगाना अनिवार्य होगा CM योगी ने पूरे प्रदेश के लिए ये आदेश जारी कर दिया है आदेश के मताबिक प्रदेश में नेम प्लेट पर दुकानों के मालिक के नाम और उनकी पहचान लिखनी होगी इसके साथ ही हलाल सर्टिफिकेशन वाले प्रोड़क्ट बेचने वालों पर भी कारेवाई होगी यूपी में 22 जुलाई से कावड यात्रा शुरू हो रही है इसके पहले प्रदेश सरकार ने ये बड़ा फैसला लिया है योगी सरकार के आदेश के बाद पुलिस ने नेम प्लेट की चेकिंग भी शुरू कर दी है मेरट में पुलिस सड़क पर रहडी पटरी वालों की नेम प्लेट चेक करती नजर आई है मुजफर नगर में पुलिस प्रशासन के आदेश का असर दिखने लगा है और रहडी वालों से लेकर धावा संचालक तक अपना नाम अपने प्रतिष्ठान के साथ लिख रहे है हाला कि प्रशासन भी ये साफ कर चुका है कि ये आदेश धार्मिक भावनाओं को आहत पहुचाने के लिए नहीं बलकि अप्रिय घटनाओं और विवादों को रोकने के लिए दिया गया है आपको बताते हैं कि मुजफर नगर में पहले क्या हो रहा था संगम होटल को सलीम खान चला रहा था रुड की रोड पर वेलकम होटल को हाजी मुर्तजा संचालित कर रहे थे मेरट के शुद्ध छोले भटूरे को महरास चला रहे थे जाइका रेस्टोरेंट को तंजीम इटालियन हट को नदीम चला रहा था इनके अलावा नूर मार्केट में न्यू बाबा स्वीट्स को नौशाद नीलम स्वीट्स अर्शद एहमद अनमोल फ्रूट यूनिक प्लाजा को जुबैर एहमद चला रहे थे नाइस कनफेक्सरी जो बजहेडी रोट पर है उसे इसरार चला रहा था गुडलक टी स्टॉल बजहेडी रोट पर ही है उसे शमशाद चला रहा था कावड रोट पर दुकानों की पहचान के आदेश से पहले मुजफ़र नगर में क्या कुछ होता था ये जरा तस्वीरों के जरिये भी देख लीजे आपको इन तस्वीरों में दिख रहा है कि रोड की रोट पर धाबे का नाम संगम शुद भूजनाले है लेकिन असल में इस धाबे को चाले वाला शक्स मुसल्मान है जिसका नाम सलीम है नया आदेश आने के बाद अप सलीम ने अपने धाबे का सलीम शुद भूजनाले का बोड लगा लिया है जिससे इनकी पहचान साफ है पहचान में कोई कन्फ्यूजन नहीं है प्रशासन ने ऐसे सभी लोगों को निर्देश दिये है कि वो अपनी अपनी दुकानों पर अपना नाम जरूर लिखे ताकि कावड यात्रा के दौरान कोई हंगा माना हो अमरोहा में नैश्ट हाइवे किनाश की काफी संख्या में मुस्लिम समाज के लोग हिंदूों के नाम पर धाबे संचालित कर रहे है हैरानी की बात तो ये है कि मुस्लिम समुदाय की लोगों ने हिंदूों के नाम पर रखे अपने धाबों के नाम के साथ-साथ धाबों में हिंदूों के भगवान की मूर्तियां भी लगा रखी है इतना ही नहीं धाबे के बाहर लगे बोट पर कहीं ओम तो कहीं सिख समुदाय के गुरुनानक देशी तस्वीर लगा रखी है जबकि इंधाबों के मालिक मुस्लिम है यूपी के बाद उत्राखंड सरकार का बड़ा फैसला कावड यात्रा के रूट की दुकान पर नाम लिखना होगा पान मालिक और स्टाफ का नाम भी लिखना जरूरी है हरिद्वार में भी यूपी जैसा आदेश लागू हो गया है कावड रूट पर दुकानों पर नाम लिखना होगा दुकान मालिक का स्टाफ का नाम जरूरी है दुकानदारों का वेरिफिकेशन भी होगा देखे कावड की जो हमारे तैयारिया हैं इसके संबंद में जो होटल ढाबे हैं रस्टरेंट्स हैं यूपी और उत्राखंड सरकार के फैसले के बाद जहां एक तरफ सियासत हो रही है वहीं इस्थानिया लोग पुलिस प्रशासन की इसका रिवाई का स्वागत भी कर रहे हैं ताकि किसी भी विवाद की स्थिती से बचा जा सके न्यूज 18 के लिए ब्यूरो रिपोर्ट मुझापी अगर भी कई रेस्टोरेंट के मालिकों ने सरकार के आदेश का पालन तो किया है लेकिन उन्होंने होटल का नाम बड़ा बड़ा और अपना नाम छोटा सा लिखा है एक बात बताईए कि आप लोगोंने नाम तो लिख दिया है आपका नाम संजीव आप लोगोंने नाम तो लिख दिया लेकिन जो नाम है वह बहुत छोटे अक्षरों में लिखा गया है कोई एरो नहीं लगाया गया बताया नहीं जबकि प्रशाशन ने कहा है कि आपको ब्रैंड वेल्यू के साथ ही नाम लिखना है कोई एरो नहीं दिरेक्टर बस लिख दिया गया कौन डिरेक्टर कहां के डिरेक्टर कैसे पता चले जब हमारे सामने लिख यगाila शारिकरहना के पास्टनर है है कोई D Scroll को बति और हो dedicated ने तो यहां पर नाम लिख दिया गया है और कुछ कस्टोमर से भी हम बात करने की कोशिश करते हैं तो एक फर्मान योगे अधितनात ने जुस उबे के मुख्यमंतरी सुनाया कि आप सभी रेस्टरॉंट्स को छोटे बड़े कोईसे भी हो नाम लिखना जरूरी है योगी सरकार के फैसे से हिंदू धावा मालिकों कुफ़ाइब लिखने में नाम लिखने में कोई हर्ज नहीं पाइदा होने का दावा किया जा रहा है अब दावा है कि विशेश समुदाय के दुकानों पर ग्राहा घट गए हैं जबकि हिंदू धावों पर कावडियों की भीड़ देखने को मिल रही है यह देख सकते हैं योगी आदित्यना सरकार के आदेश के बाद यहां नाम लिखा हुआ है पंडी जी का ढाबा प्रोफेसरल राहुल सर्मा श्री बिजेन सर्मा उनका कॉंटेक्ट नंबर भी दिया है और यह बताता है कि कौन मालिक हैं और कौन संचालक है लेकिन यहां कावड यात्री हमें काफी दिख गए जो की गंगोतरी से आप लोग आ रहे हैं गंगोतरी से यह लोग आ रहे है और वापसी के रास्ते पर यानि हरिद्वार से वापसी के रास्ते पर हैं इन लोगों से बात करेंगे सबसे पहले तो यह बताईए योगी जी क तक भी आप लोग लगातार आते रहते हैं तो किसी का धाबा उससे क्या फर्क पड़ता है नहीं पड़ता है तो क्या आप लोग को इससे क्या फायदा होगा आप लोग तो अकसर आते हैं पाइदा के नहीं क्या जैसे बतां के नाम पे लाद करते हैं वे लेकिन जो अहीं इनी हैं मुस्लिम यिस ने वर्सौ सदिय नेृग इस देण कर दूखान पर पहचान को लेकर सरकार के फैसरी को लेकर मुस्लिम समाज के लोगों का दर्थ भी सामने आया वो भी आपको सुना दे पहले भी यहां से कावड यात्रा जाती थी आप लोग सब मिल जुलकर पूरा इस कावड जो बिल्कुल जो कावड मेला है इसको सही डंग से मनवाने में सहोग करते दे पर ससन का इस बार एक नहीं परकिरिया परकिरिया नहीं लागू की गई है दुकानों पर नाम लिख दिय कहा है प्रोप्लाइटर आपना नाम बताना होगा पॉइस एक यह दुकान किस की मुहम्मृ ед की है कली या राजु की है या धरमबीर की है जैसी तो इससकर सही मांते हिसमें पहले भी कहा इस्ति थी गोई है ट्यों उनका है कियों क्यों किया गया हो गया है। प्रोप्राइटर और तमाम नाम लिखे गए हैं दुकानों में पूरे मुझे फर्णगर के कावड मार्ग उपर क्यों लिखे होंगे आप पिचान करने के लिखे होंगे पैचान करने के लिखे हो रही है कोई दिक्का था इससे कोई पैचान होनी चाहिए नहीं बस यह है वह भेद वाला मामला है कई साल से कावड गुजर रही कभी आज तक कोई ऐसा मामला नहीं हुआ बहुत शांती पूर्वक हम कावड को गुजरवाते हैं फुद अपने आप इसका देखबाल करते हैं कोई किसी तरह की कोई अपनी यह गटना नहों को यह ऐसी बात नहों जिससे के मुसल्मान के कोई थ опыт लेकंडार अपना नाम इसमिटन कर रहा हैं पैचान बता रहा है लिखा हुआ है ने लिखा हुआ हे सब्श 딱 करते हैं किसी तरह की कोई पढ़ेशानियों थे दिखत तो इस बात कि है कि बहुत वाला मामला बंदा है उन्हें तो कभी आप यहां तो सेवा करके चलें कभी ऐसा मामला रही नहीं कभी पहली बार मामला देखने को मिला है ब्रेट भावी क्या हिंदू भी अपना नाम लिख रहा है मुसल्मान भी लिख रहा है सीख बिल्व अमर, अकबार, एंटनी, ती सभी सब लिख रहे हैं क्या नहीं है है यह सोच से बाहर है सफ कोई नाम लें में कोई गलत सोच रहा है और अपने उन Stallum पर नाम बताना या लिखना क्यों गलत है गलत सर इस बात का जिवाज से कावड चली कसे धरम है जिवजब जब नाम नहीं पर किसी ना लिखा क्या नाम कैसे जैसे हिंदू की दुकान है इस पसे समान ना लिए तो फिर कावड में क्यों है असी परसेंट 95 परसेंट एद बखराइद हमारा दोतिया हुआ रहे हैं हम कभी यह नहीं सोचते कि हम हिंदू की दुकान से शौपिंग ना करें खरीदारी ना करें हमें कोई मतलब भी नही है अगर कावड यह आ रहे हैं वो किसी भी दुकान से लें उनकी मर्जी है सामान लेने को नहीं रोका गया सिर्फ नाम इसपस्ट किया गया है की नाम बता दे दुकान का नाम से दिखतो रहा है कि महम्मद महवूब है अब कल मारे पास तल लेड आया एक कावड यह तो वह म महवाई मिया गाओ